Hello everyone, welcome to CGPSC handwritten notes. मैं जागृति साहू। आज हम लोग adjective देखेंगे। हम लोगों ने नाउन और प्रोनाउन कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग आज से adjective स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं adjective क्या होता है। ठीक है, तो adjective देखते हैं। adjective इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? विशेषण। ठीक है, तो इसकी हम लोग डेफिनेशन देखते हैं। An adjective is a word used to qualify a noun और प्रोनाउन। जो नाउन और प्रोनाउन की को क्वालिफाई करता है, मतलब उसकी विशेषता बताता है, क्वालिटी को बताता है, नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है, वो क्या होता है? adjective होता है। वही है। और है qualifying words are known as adjectives, मतलब विशेषता बताने वाले शब्दों को एडजेक्टिव्स कहते हैं। तो ये हो गया, हमारी डेफिनेशन हो गई है। अब हम लोग Kinds of adjective देखते हैं। तो Kinds of adjective में फर्स्ट है हमारा adjective ऑफ क्वालिटी और क्वालिटेटिव adjective. मतलब यहाँ पे हम लोग किस पे बात करेंगे? क्वालिटी और क्वालिटी पे बात करेंगे। ठीक है, क्वालिटी और क्वालिटेटिव एडजेक्टिव्स। तो इसमें क्या क्या आते हैं? क्वालिटी में good, bad, red, black, tall, short, beautiful, ugly, long etcetera, ये इसमें आते हैं क्वालिटी और क्वालिटेटिव में। मतलब ऐसे एडजेक्टिव्स जिनसे हम उसके कलर का, साइज का आदि का बोध होता है। ठीक है, उसके लंबा है, छोटा है, इसका बोध होता है, रंग रूप का, आकार प्रकार का, गुण दोष आदि का बोध होता है, वो क्या होता है? क्वालिटी और क्वालिटेटिव adjective कहलाता है। तो इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। तो एग्जाम्पल देखते हैं। She is a beautiful girl. ठीक है, she is a beautiful girl, she is a beautiful girl. तो इसमें क्या बता रहा है, इसमें विशेषता क्या बता रहा है? ब्यूटीफुल है, गर्ल कैसी है? ब्यूटीफुल है। तो ये इसका क्वालिटी विशेषता बता रहा है। ठीक है, फिर हम लोग सेकंड देखते हैं, adjective ऑफ क्वांटिटी और क्वांटिटेटिव और adjective. तो adjective ऑफ क्वालिटी और क्वांटिटेटिव adjective, मतलब ऐसे adjective जिनसे मात्रा और क्वांटिटी का बोध होता है। क्या होता है? क्वांटिटी का बोध होता है, उसको adjective ऑफ क्वांटिटी कहते हैं।
तो इसमें क्या क्या है, जैसे some, any, no, little, much, all, whole, enough, sufficient, none, most. ये क्या है, हमें इससे क्वांटिटी पता चलती है, क्वांटिटी का बोध होता है, तो इसको adjective ऑफ क्वांटिटी कहते हैं। इसमें भी एग्जाम्पल देख सकते हैं हम लोग, जैसे कि she has a lot of coffee, she has a lot of coffee, तो अ लॉट ऑफ कॉफ़ी है उसके पास। तो देखो सिर्फ some, any, no, little, much, all, whole, enough, sufficient, none, most के अलावा अ गुड डील ऑफ, ठीक है, a good deal of, a great deal of, a large amount of, a large quantity of, a lot of, a lots of, a lot of और लॉट्स ऑफ, प्लेंटी ऑफ, ये सारे भी हमें क्वांटिटी शो करते हैं। फिर थर्ड है adjective of number, adjective of number और न्यूमरल adjective, मतलब ऐसे adjective जिनसे व्यक्ति और वस्तुओं का बोध होता है, मतलब नंबर्स में, तो उसको adjective ऑफ नंबर कहते हैं। जैसे 1 2 3 हो गया, या फिर नेक्स्ट है, लास्ट है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, या many, few, various, some, all, sufficient, none, no, none, most, whole, enough, several. इससे हमें नंबर्स का पता चलता है। तो इसका एग्जाम्पल देखेंगे तो क्या हो जाएगा, there are 20 students in the class. तो यहाँ पे 20 स्टूडेंट्स नंबर बता रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, वो न्यूमरल एडजेक्टिव्स हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ है प्रॉपर adjective. क्या है प्रॉपर adjective? व्यक्तिवाचक विशेषण। प्रॉपर adjective व्यक्तिवाचक विशेषण क्या है, क्या होता है व्यक्तिवाचक विशेषण या प्रॉपर adjective? तो ऐसे एडजेक्टिव्स जो प्रॉपर नाउन से बनते हैं, प्रॉपर नाउन से बनते हैं उसको प्रॉपर adjective कहते हैं। जैसे क्या है, इंडियन हमारा क्या है, प्रॉपर adjective है। Indian, American, Chinese, Japanese, Nepalese, Russian, ये क्या है हमारे प्रॉपर एडजेक्टिव्स हैं। तो इनके प्रॉपर नाउन्स भी होंगे। इंडिया एक क्या है, प्रॉपर नाउन है और उसका प्रॉपर adjective होगा इंडियन। अमेरिका क्या है, एक प्रॉपर नाउन है, उसका प्रॉपर adjective होगा अमेरिकन। ठीक है, तो ऐसे ही ये होता है प्रॉपर adjective. इसके बाद हम लोग देखते हैं पजेसिव adjective.
ये क्या है? पॉजेसिव adjective संबंध या अधिकार का बोध कराता है, अधिकार का, हक का, ओनरशिप का बोध कराता है, वो पॉजेसिव adjective होता है। जैसे माई, our, your, ये मेरा है, ये हमारा है, ये तुम्हारा है, his, her, it's, there. ये क्या है? अधिकार का बोध, अधिकार बोधक हैं, वो पॉजेसिव adjective कहलाते हैं। जैसे कि this is my phone, क्या हो जाएगा? This is my phone, इसका example, this is my phone. तो ये फ़ोन है, किसका है? मेरा है, तो मेरा है तो मेरे अधिकार का है, तो मेरा, तो यहाँ पे माई क्या है? पॉजेसिव adjective है, ठीक है। फिर सिक्स्थ है डिस्ट्रीब्यूटिव adjective, व्यष्टिवाचक विशेषण। डिस्ट्रीब्यूटिव adjective क्या होता है? दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से प्रत्येक या एक का बोध कराता है, ठीक है। बोध कराने वाले adjective को डिस्ट्रीब्यूटिव adjective कहते हैं। दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक में से प्रत्येक या किसी एक का बोध कराने वाले एडजेक्टिव्स को डिस्ट्रीब्यूटिव adjective कहते हैं। तो उसमें हम लोग क्या डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव्स क्या क्या है? ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, ये डिस्ट्रीब्यूटिव adjective हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे डेमॉन्स्ट्रेटिव adjective, संकेतवाचक विशेषण। डेमॉन्स्ट्रेटिव adjective क्या होता है? तो व्यक्तियों या वस्तुओं को इंगित करता है, पॉइंट आउट करता है, तो उसको डेमॉन्स्ट्रेटिव adjective कहते हैं। जैसे दिस है, that, those, this, such, the same, some, any, certain, a certain, any other, other, another, ये क्या है? डेमॉन्स्ट्रेटिव adjective है, संकेत करते हैं, पॉइंट आउट करते हैं, ये है वो है, तो this, that, ये क्या होता है? डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स होते हैं। और डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स भी टू टाइप्स में बटे होते हैं। क्या होता है? एक डिफाइनाइट होता है, डिफाइनाइट होता है, और एक क्या होता है? इनडिफाइनाइट होता है। इनडिफाइनाइट, डिफाइनाइट मतलब वो निश्चित है और इनडिफाइनाइट मतलब अनिश्चित। तो this, that, this, those, such, the same, ये यहाँ तक क्या हो जाएगा? डिफाइनाइट में आ जाएगा ये। This, that, this, those, such, the same, the same तक का डिफाइनाइट डेमॉन्स्ट्रेटिव adjective है। उसके बाद क्या है? Some, any, a certain, certain, any other, other, another, ये सब क्या है? ये इनडिफाइनाइट डेमॉन्स्ट्रेटिव adjective हैं जो अनिश्चित होते हैं। इसके बाद है इंटेरोगेटिव adjective.
क्या है एट्थ? इंटेरोगेटिव adjective, प्रश्नवाचक विशेषण, मतलब प्रश्न पूछने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले एडजेक्टिव्स को इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव्स कहते हैं। तो इंटेरोगेटिव adjective किसको कहते हैं? जो प्रश्न पूछने के लिए प्रयुक्त जो एडजेक्टिव्स हैं उन्हें हम इंटेरोगेटिव adjective कहते हैं। जैसे what, which, whose. Example क्या लेते हैं? What is your name, example ले सकते हैं what is your name. तो यहाँ पे व्हाट क्या है? इंटेरोगेटिव adjective है जो प्रश्न पूछने के लिए यूज़ किया जा रहा है, तो यहाँ पे इंटेरोगेटिव adjective हो गया। फिर है एम्फेसाइजिंग adjective और एम्फेटिक adjective. ठीक है, तो इसमें क्या है? वेरी और ओन क्या है? ये एम्फेसाइजिंग adjective हैं। तो ओन और वेरी का यूज़ जब नाउन के पहले या नाउन पर एम्फेसिस करने के लिए यूज़ होता है। नाउन के पहले या नाउन पे ही एम्फेसिस करने के लिए होता है तो वो एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव्स कहलाते हैं। ठीक है, फिर हम लोग इसका एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे इसका एग्जाम्पल है she killed her husband before his very eyes. ठीक है, she killed her husband before his very eyes. तो यहाँ पे देखो वेरी, यहाँ पे है वेरी, वेरी क्या है? एम्फेसाइजिंग adjective है। तो ये नाउन पे ही या नाउन के पहले यूज होता है, तो ये हमारा नाउन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आईज क्या है? नाउन है। आईज क्या है? नाउन है। तो ये जो वेरी है ये नाउन पे ही जोर दे रहा है, इसलिए एम्फेसाइजिंग adjective है। इसके बाद हम लोग देखते हैं लास्ट एक्सक्लेमेटरी adjective. तो इसका एग्जाम्पल क्या है? व्हाट. क्या है? व्हाट, ये ठीक है। एक्सक्लेमेटरी adjective विस्मयादिबोधक, इसका एग्जाम्पल है what. Exclamatory का यूज़ हम लोग जब एकदम सरप्राइज्ड हो जाते हैं, सेंस ऑफ सरप्राइज्ड के लिए यूज़ करते हैं, एकदम आश्चर्यचकित हो जाते हैं, तो एक्सक्लेमेटरी adjective कहलाता है। जैसे व्हाट का यूज़ कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे व्हाट.
ओह, ये क्या है? एक्सक्लेमेटरी adjective होगा, सॉरी ये what he होगा, एक्सक्लेमेटरी adjective. फिर देखते हैं हम लोग क्वेश्चंस देखते हैं। तो ये फिलअप है, सम और एनी फिल करना है हमको। हम उससे पहले, हम क्वेश्चन देखने से पहले सम और एनी के बारे में कुछ कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। तो सम का यूज़ हमेशा, सम का यूज़ पॉजिटिव सेंटेंस के लिए होता है ना, पॉजिटिव सेंटेंस में होता है। और एनी का यूज़ नेगेटिव सेंटेंस में, एनी का यूज़ नेगेटिव सेंटेंस में है। अगर क्वेश्चन में इंटेरोगेटिव मार्क्स है, इंटेरोगेटिव या क्वेश्चन टैग ये हैं, तो हम लोग एनी का ही यूज़ करेंगे। अगर क्वेश्चन नेगेटिव है और क्वेश्चन में इंटेरोगेटिव का साइन है तो हम लोग हमेशा एनी का यूज़ करेंगे। और अगर सेंटेंस पॉजिटिव है तो हम लोग सम का यूज़ करेंगे। बस यही इसका कॉन्सेप्ट है। अब हम लोग चलिए क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? He does not want coffee. क्या है? He does not want coffee. तो यहाँ पे क्या लिखा है? सेंटेंस क्या है? नेगेटिव है। क्या है सेंटेंस? Not का यूज हुआ है, मतलब सेंटेंस नेगेटिव है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? नेगेटिव सेंटेंस है तो यहाँ पे एनी आएगा। ठीक है, he does not want any coffee. फिर सेकंड क्वेश्चन है, did you see blank the girl there. यहाँ पे भी क्वेश्चन में क्या है? क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, इंटेरोगेटिव का साइन है। तो हम लोग देखे हैं एनी के लिए, एनी का यूज हम लोग नेगेटिव सेंटेंस और इंटेरोगेटिव सेंटेंस के लिए करेंगे। तो यहाँ पे भी हम लोग did you see any girl there, तो यहाँ पे भी हमारा एनी आ जाएगा। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, he saw blank girls dancing on the stage. ठीक है, he saw girls dancing on the stage, ये क्या है? पॉजिटिव सेंटेंस है। तो इसमें हम लोग क्या यूज करेंगे? Some girls. क्या हो जाएगा? He saw some girls dancing on the stage. फिर फोर्थ क्वेश्चन है, will you give me blank sugar. तो ये भी हमारा क्या है? पॉजिटिव सेंटेंस है। Will you give me some sugar, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा? सम आ जाएगा। फिर फिफ्थ क्वेश्चन है, there is blank coffee in the kitchen but there isn't blank milk. तो देखिए यहाँ पे क्या है? There is blank coffee in the kitchen, ये हमारा एक सेंटेंस हो गया, बट ये क्या है? There is not milk, ये हमारा सेकंड हो गया। तो फर्स्ट सेंटेंस में हमारा देयर, इसमें कोई भी negative marking, sorry negative sentence नहीं है ये, और ना ही इसमें क्वेश्चन टैग है, ये पूरा पॉजिटिव सेंटेंस है। तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे? There is some coffee in the kitchen but there is not, isn't इजंट है, ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एनी मिल्क। ठीक है, क्या हो जाएगा, there is some coffee in the kitchen but there isn't any milk. फिर सिक्स क्वेश्चन है, Ashok has blank books but Rohan has not. तो ये भी फर्स्ट सेंटेंस हो गया, ये सेकंड, यहाँ पे भी नेगेटिव सॉरी not लगा हुआ है, सेंटेंस नेगेटिव है, तो यहाँ पे हम लोग एनी का यूज़ करेंगे। और ये सेंटेंस पॉजिटिव है हमारा, तो यहाँ पे हम लोग क्या सम का यूज़ करेंगे। तो Ashok has some books but Rohan has not any. फिर सेवेंथ क्वेश्चन है, please give me blank more rice, I am sorry there is not. तो please give me some more rice हो जाएगा, है ना, some more rice, I am sorry there is not any, तो यहाँ पे एनी आ जाएगा, नॉट लगा हुआ है सेंटेंस में। फिर एट्थ क्वेश्चन है, you have blank more books to read. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये भी सेंटेंस हमारा क्या है, पूरा पॉजिटिव सेंटेंस है, यहाँ पे सम आ जाएगा, some more book to read. फिर नाइन्थ क्वेश्चन है, put blank sugar in my tea. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, some sugar in my tea. फिर टेंथ क्वेश्चन है, have you got blank trouble. यहाँ पे ये दिख रहा है हम लोग को क्वेश्चन मार्क है, तो क्या हो जाएगा, have you got any, क्या हो जाएगा, एनी ट्रबल, बस हो गया। फिर ये हमारा भरा गया सम और एनी। तो सम और एनी का भी हम लोग देख लिए एडजेक्टिव्स। इसके बाद हम लोग और भी एडजेक्टिव्स देखेंगे, जैसे मच, मैनी, लिटिल और little, the little, few, a few, the few, very little, very few, all, whole, other, another, each, every, either, neither, सबके क्वेश्चंस करेंगे आगे। तो thank you guys, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.